दोस्तों, आज की इस एपिसोड में हम सीखेंगे अगर आपका Pancard Nsdl से बना हुआ है और उस Pancard को खो देते हैं आप तो किस प्रकार से जो है कि आप Nsdl के website से उस Pancard को डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों आइए चलते बिना समय गवाए अपने क्रोम ब्राउज़र पे, वहाँ पे आपको प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप आप सभी को बताते हैं। तो दोस्तों मैं आ चुका क्रोम ब्राउज़र पे, यहाँ पे सर्च करता हूँ N S D L E PAN card download. तो दोस्तों इतना सर्च करने के बाद देख सकते हैं ये फर्स्ट वाला लिंक खुलकर आपके सामने आ जाएगा। तो इस वाले लिंक पे आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। इस वाले लिंक पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको फर्स्ट में दो ऑप्शन शो कर रहा होगा, देख सकते हैं यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट नंबर और दूसरा पैन नंबर। तो दोस्तों आपके पास जो भी नंबर है आप उसको डाल करके यहाँ से अपने Pancard को रिसिप्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो इस वाले फॉर्मेट में यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो जो भी चीज़ डालना है आपको इसी फॉर्मेट में डालना है। तो एक्नॉलेजमेंट नंबर आपका होता कहाँ है? तो दोस्तों जब भी आप Pancard अप्लाई करवाते हैं तो उसके रिसिप्ट पे जो है कि आपका एक्नॉलेजमेंट नंबर होता है। उसके बाद आपका पैन नंबर दोस्तों, तो पैन नंबर आपका Pancard के नंबर पर होता है। तो अगर आपके पास उसका जीरोक्स है तो यहाँ पे आप जीरोक्स के माध्यम से जो है कि पैन नंबर इस वाले ऑप्शन में इंटर करेंगे, फर्स्ट वाले ऑप्शन में। उसके बाद दूसरा में आपको आधार नंबर इंटर करना है और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे आपको मंथ डालना है, उसके बाद ईयर डालना है। उसके बाद यहाँ पे टिक बॉक्स का निशान है, ये छोटा सा देख सकते हैं ये वाला, इसको टिक करके आपको यहाँ से I am not robot वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे भी आपको टिक आउट करना है। उसके बाद यहाँ से देख सकते हैं दोस्तों सबमिट का ऑप्शन है, ये नीचे सबमिट कर देंगे तो आपका जो है कि मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा। ओटीपी को डाल करके जो है कि आप आगे की तरफ वेरीफाई करेंगे तो आपका जो है कि डाउनलोड करने का ऑप्शन देगा, जो कि Pancard आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके आगे का प्रोसेस करने के बाद आपको पता चले, क्योंकि मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है, नहीं तो मैं आपको बता देता दोस्तों। तो इस प्रकार से जो है कि आप Nsdl के माध्यम से Pancard को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope कि आपको जानकारी समझ में आ गई होगी। तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाला हर नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो दोस्तों मिलते हैं एक और वीडियो में न्यू अपडेट के साथ, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।